Please like, share and subscribe my channel.
Good evening friends, welcome back in my YouTube channel A S education classes में। फ्रेंड्स, आज जो हम टॉपिक लेके आए हैं बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आए हैं, जिसका नाम है अल्बर्ट बंडूरा का सामाजिक अधिगम सिद्धांत। दोस्तों, इंग्लिश में हम इसे social learning theory of Albert Bandura कहते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें, जिससे ये सिद्धांत आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम इसके प्रतिपादक की, यानी कि इस सिद्धांत का जो प्रतिपादन किसने किया था। तो इस सिद्धांत का जो प्रतिपादन अल्बर्ट बंडूरा नाम के साइंटिस्ट ने किया था और ये संज्ञानवादी वैज्ञानिक थे। ये निवासी थे कनाडा के, बाद में ये अपनी पढ़ाई लिखाई के लिए अमेरिका चले गए थे। इनका जन्म हुआ था 4 दिसंबर 1925 को। इन्होंने इस सिद्धांत का प्रतिपादन 1977 में किया था। इनकी जो फेमस बुक थी वो थी social foundation thought and action. बहुत महत्वपूर्ण बुक्स है इसकी, social foundation thought and action. इन्होंने इस सिद्धांत में समाज द्वारा मान्य व्यवहार को अपनाने, यानी कि समाज जिस व्यवहार को मान्य करता है उस सिद्धांत को अपना लिया जाता है, तथा अमान्य व्यवहार को त्यागने, यानी जिस सिद्धांत को समाज अमान्य करता है यानी उसे स्वीकार नहीं करता है उसे त्याग दिया जाता है। इसी के कारण इस सिद्धांत को सामाजिक अधिगम सिद्धांत कहा जाता है। इस सिद्धांत के और भी महत्वपूर्ण नाम है। सबसे पहला इसका नाम है सामाजिक अधिगम सिद्धांत, social learning theory. दूसरा इसका महत्वपूर्ण नाम है वो है अवलोकन का सिद्धांत, इंग्लिश में इसे हम observation theory बोलते हैं। तीसरा नाम है इसका अप्रत्यक्ष आत्मक का सिद्धांत, very very important. Fourth number है प्रेरणात्मक का सिद्धांत। अगला जो नाम है वो है निर्देशन का सिद्धांत और लास्ट जो नाम है वो है अनुकरण का सिद्धांत। अनुकरण का सिद्धांत इसलिए इसको कहते हैं क्योंकि इसमें दूसरों के व्यवहार को देखकर ही सीखा जाता है, इसलिए इसे हम अनुकरण का सिद्धांत भी कहते हैं। अब बात करते हैं सामाजिक अधिगम का अर्थ क्या होता है। What is the meaning of social learning. दूसरों को देखकर उनके अनुरूप व्यवहार के करने के कारण, यानी कि दूसरों को देखकर उनके जैसा ही व्यवहार करना, वह दूसरों के व्यवहार को अपने जीवन में उतारना तथा समाज द्वारा स्वीकृत व्यवहार को धारण करना तथा अमान्य व्यवहारों को त्यागने का कारण ही सामाजिक अधिगम है। यानी कि जो व्यवहार समाज द्वारा मान्य है उसको अपनाना और जो व्यवहार समाज द्वारा अमान्य है यानी समाज द्वारा मान्य नहीं किया गया है उस सिद्धांत को त्यागना ही सामाजिक अधिगम है। यानी दूसरों को देखकर ही सीखना सामाजिक अधिगम सिद्धांत कहलाता है।
इस सिद्धांत में अनुकरण द्वारा सीखा जाता है। स्पष्ट बात है, ऊपर हम बता चुके हैं, इस सिद्धांत के द्वारा हम किसी को फॉलो करते हैं जिसको द्वारा हम अच्छी तरह से सीख सकते हैं। यह सिद्धांत दूसरों के निरीक्षण से सीखने पर बल देता है, इसलिए हम इस सिद्धांत को observation theory कहते हैं। बंडूरा ने क्या कहा था कि बंडूरा के अनुसार हम चारों तरफ वातावरण से सीखते रहते हैं। हम केवल यही नहीं सीखते कि एक कार्य को कैसे किया जाता है, बल्कि यह भी सीख सीखते हैं कि कार्य का क्या प्रभाव पड़ता है जब उसे एक विशिष्ट अवस्था में करते हैं। इसीलिए इसे सामाजिक अधिगम सिद्धांत कहते हैं, यानी कि समाज से इसमें सीखा जाता है। समाज में क्या घटित हो रहा है, समाज कौन से व्यवहार को मान्य कर रहा है, कौन से व्यवहार को त्याग रहा है, उसको हम फॉलो करते हैं। बंडूरा के अनुसार सामाजिक अधिगम में प्रतिमानों यानी मॉडल्स की भूमिका व्यक्तित्व के विकास में सर्वाधिक महत्वपूर्ण होती है। उन्होंने पुनर्बलन पर भी बल दिया, परंतु सामाजिक परिवेश से मिलने वाला पुनर्बल महत्वपूर्ण माना है, यानी कि वह पुनर् जो समाज में मिलता है, समाज में किसी व्यवहार को करने से मिलता है, उसी को हम सामाजिक पुनर्बलन कहते हैं। और इसमें मॉडल्स की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है, क्योंकि हम मॉडल्स को देखकर सीखते हैं। सामाजिक अधिगम सिद्धांत दो महत्वपूर्ण सिद्धांत पर कार्य करता है। सबसे पहला सिद्धांत अनुकरण सिद्धांत, ऊपर हम डिस्कशन कर चुके हैं। दूसरा है पुनर्बलन सिद्धांत, यानी कि हम जिस सिद्धांत को मान्य करते हैं, समाज में उसे फॉलो करते हैं और बाद में हमें उसमें पुनर्बलन भी मिलता है। यह सिद्धांत बताता है कि सीखने की प्रक्रिया संज्ञानात्मक होती है और यह सामाजिक वातावरण में संपन्न होती है। इसके अनुसार पुनर्बलन की सीखने में महत्वपूर्ण भूमिका होती है, किंतु यही पूर्णतः अधिगम के लिए उत्तरदायी नहीं है। यह दोस्तों ध्यान रखने वाली बात है कि पुनर्गलन की भूमिका महत्वपूर्ण बताई है अल्बर्ट बांडुरा ने, लेकिन लर्निंग के लिए यह पूर्ण रूप से उत्तरदायी नहीं होती है। सामाजिक अधिगम सिद्धांत में बांडुरा ने तीन प्रकार की मॉडलिंग बताई। पहली है लाइव मॉडल, दूसरी है वर्बल इंस्ट्रक्शन, तीसरी है सिंबॉलिक। अब बात करते हैं इस सिद्धांत के प्रयोग की। इस सिद्धांत को जो प्रयोग किया था अल्बर्ट बांडुरा ने, उन्होंने एक प्रयोग किया था। इसमें तीन बच्चों को एक फिल्म दिखाई गई थी। तीनों बच्चों को एक ही फिल्म का अलग-अलग भाग दिखाया गया। पहले बच्चे को दिखाया कि जब किसी अपराधी ने अपराध किया तो अपराधी को पुरस्कृत किया। दूसरे बच्चे को यह सिखाया कि अपराधी ने अपराध किया तो उसे सजा मिली। तीसरे बच्चे को फिल्म के दोनों भाग दिखाए और उनकी प्रतिक्रिया और व्यवहार को समझने का प्रयास किया। जिस कार्य के लिए दंड का विधान है, बच्चों ने उसके अनुकरण को स्वीकार नहीं किया, यानी कि जो समाज के अनुकूल नहीं है, जिसे समाज ने स्वीकार नहीं किया, बच्चों ने उसके अनुकरण को स्वीकार नहीं किया।
अब बात करते हैं सामाजिक अधिगम के सोपान, यानी कि प्रोसेस ऑफ सोशल लर्निंग, यानी सामाजिक अधिगम के चरण कौन-कौन से हैं। तो इसके चार चरण होते हैं। सबसे पहला चरण होता है अटेंशन, इंग्लिश में हिंदी में इसे ध्यान कहते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि अटेंशन होता क्या है। किसी भी काम को सीखने के लिए ध्यान लगाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि जब तक हम अपना ध्यान केंद्रित नहीं करेंगे किसी भी कार्य को अच्छे से सीख नहीं पाएंगे। दूसरा है इसका रिटेंशन, यानी धारणा बोलते हैं इसको हिंदी में। किसी काम को करने के लिए हमें स्मृति की ज़रूर आवश्यकता होती है, क्योंकि जब तक हम अपनी स्मृति में कुछ धारण नहीं करेंगे तो उसे आगे प्रयोग नहीं कर सकते। अगली बात करते हैं नंबर तीन, पुनरुत्पादन यानी कि रिप्रोडक्शन। जब हम बार-बार किसी प्रक्रिया का अभ्यास करते हैं, उसे व्यक्त करते रहते हैं, तो उसमें हमें महारत हासिल हो जाती है, यानी हम उसमें एक्सपर्ट हो जाते हैं। हम अपनी स्मृति का सहारा लेकर अनेक दिशा में उसका प्रयोग कर सकते हैं। और नंबर चार है अभिप्रेरणा, मोटिवेशन। अभिप्रेरणा सीखने को प्रभावित करती है। बच्चों को पुरस्कार और प्रशंसा देते रहने से उसका मनोबल बढ़ता है। अगर बच्चों को हम पुरस्कार और प्रशंसा नहीं देंगे तो उनका मनोबल डाउन हो जाता है, और पुरस्कार और प्रशंसा देते रहते हैं तो उनका मनोबल ऊपर बना रहता है। इसको हम एक सिंपल उदाहरण से समझ सकते हैं कि हमारे मोबाइल फ़ोन की जो बैटरी होती है, हम देखते हैं कि जब मोबाइल फ़ोन की बैटरी लो हो जाती है तो उसमें एक सिग्नल आता है। इसको हम जोड़ सकते हैं अटेंशन से। और जब हम बैटरी, जब हम मोबाइल को चार्जर से अटैच कर देते हैं तो मोबाइल चार्ज होता है, तो हम उसको जोड़ सकते हैं रिटेंशन से, यानी धारणा, धारणा से। और नंबर तीन है, जब हम मोबाइल चार्ज हो जाता है उसे निकाल लेते हैं, फिर हम उसका यूज करते हैं, तो हम उसे बोल सकते हैं पुनरुत्पादन से, यानी रिप्रोडक्शन से। और फिर हम उसमें कई महत्वपूर्ण काम करते हैं तो उसे हम जोड़ सकते हैं मोटिवेशन से, यानी अभिप्रेरणा से। अब बात करते हैं इसके बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट की। सामाजिक अधिगम सिद्धांत पर वंशानुक्रम पर विचार नहीं किया गया है, यानी हेरिटेशन पर कोई विचार नहीं किया गया है, हेरिडिटी पर। वे बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। यह इसकी एक कमी है, यानी इस सिद्धांत की कमियों की बात करें तो इस सिद्धांत में वंशानुक्रम पर विचार नहीं किया गया है, जो इसकी एक कमी है। अब बात करते हैं इसके शैक्षिक महत्व की, यानी कि शिक्षा में इस सिद्धांत का क्या महत्व है। तो सबसे पहला जो महत्व है वो है कि बच्चों के व्यक्तित्व विकास में सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत सामाजिक अधिगम सिद्धांत है, यानी बच्चों की जो पर्सनालिटी डेवलपमेंट होती है वो इस सिद्धांत के द्वारा होती है। दूसरा है, यदि बच्चों के सामने अच्छे गुणों वाले व्यवहार को प्रदर्शित किया जाता है तो उस बालक में वांछित गुणों का विकास किया जा सकता है। अगला है, सामाजिक अधिगम का आधार अनुकरण है, यानी कि इसीलिए इसको अनुकरण का सिद्धांत बोला जाता है।
बच्चे के सामने आदर्श मॉडल प्रस्तुत करना चाहिए, यानी फिल्में जो होती हैं वो अच्छी फिल्मों जो जिनसे सीख मिलती है वो बच्चों के सामने प्रदर्शित करना चाहिए, जिसे देखकर बच्चे कुछ ना कुछ सीखें। बच्चों के सामने बुरे व्यवहार, अनैतिक मॉडल से बचना चाहिए, यानी कि फिल्मों में जो बुरा व्यवहार किया जाता है उसे बच्चों के बच्चों को नहीं अपनाना चाहिए। ये थे इस सिद्धांत के बहुत महत्वपूर्ण शैक्षिक महत्व। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे एक और महत्वपूर्ण सिद्धांत के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।